दोस्तों, आज जो वीडियो वारेल हुआ है, उस वीडियो के देखने के बाद तो मेरा दिमाग खिल गया, यह तो अहंकार की पराकास्टा है, आमिताप बच्चन भी इंडिस्ट्री में होते हैं, शारुक खान भी होते हैं, पंकस्त्रिपाठी भी होते हैं, नवाज उद्द लेता हैं, कोई 2 कौन लेता है, कोई 100 रुपए लेता है। समर सिंग्ग, प्रमोत प्रेमी, कलू, यश कुमार, जितने भी हीरों हैं हमारे गोरों जहां, चिंटू, गोलू, भै हीरों तो यह भी हैं, और अबिनेता हैं, यह कहना, कि 5,000,000 रुपया से ऊपर कोई नहीं है यह कूँ सी बात हुई तो तो हम को कहेंगे कि 25 अरवल आक्टर है अप पिर तो हम लोग कहीं गिंती में नहीं है पैसों से तो पहली बात किसी का मुल्लयागन करना अनर्थ है और ये कौन सी बात हुई कि 35 रुपया से उपर का पिच्चन नहीं जाता है आप लोगों की फिल्म से कौन प्रोडूसर कार खरीद लिया कौन प्रोडूसर ने बंगला खरीद लिया मैं जो आफसोस है कि कल मैंने वीडियो बनाया सबसे पहले अपने समस्त दर्शकों से अपने सभी लोगों से छमा मांगता हूँ मैं सबको बाधने का काम करता हूँ तोड़ने का नहीं मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि मुझे इस बात की चिंता नहीं आए कि कोई हीरो मुझे काम देगा मैं चापलूसी नहीं करता जो सच है वो सच बोलता हूँ कल मुझे लगा था कि मुझे बोलना चाहिए मैंने बोला पर उस वीडियो पर मुझे अफसोस है मैं अभी डिलिट करता हूँ उसको आप छोटे भाई हो और आपके वो भी सब छोटे भाई हैं उसमें से कुछ आपसे उम्र में बड़े भी है आपको सामोही गुरूप से फेस्बुक पर आ करके शमा मांगना चाहिए किसी को गाली दे करके अरे वो लोग उन भी मेहनत किये हैं रगड़ रगड़ कर आए हैं मैं समर को जानता हूँ घिसट घिसट के वहां तक पहुँचा हूँ बच्चा राजकुमार पांडे जी की इतने साल की तपस्या है कि उन्होंने अपने पुत्र चिंटू को मैंने चिंटू का मेहनत देखा है आज 50 लाग तो लेता है वो भी क्या वो तो मुझे तो लगता है कि अपने महनत के बल पर वहां पहुचा वह महनत नहीं किया प्रमोत पिरिमी जहां तक पहुचा वह नहीं महनत किया कल्लू को तो मैं बच्पन से देखा हूं आप आप अच्छे होबा के लोग पुरे हैं कैसे सोच लिया आपने किस तरह से क्यों इतना गंदा वीडियो बना दिया आपने भागवान कृष्ण का आहार है घमंड आपके फैन मुझे गाली दें फेस्बूक कि मुझे बुरा भला के है मुझे पता है मुझे मंजूर करो यतना गाली देना है दीजिए लेकिन मुझे पता है जो फैन आपके हैं वहीं फैन तो उनके भी होंगे जो प्रसंशक आपके हैं वही प्रसंशक यश्कुमार की भी फिल्म देखते हैं चिंटू की भी देखते हैं गोलू की भी देखते हैं निरहुआ की भी देखते हैं रवी किसंद की भी देखते हैं मनुस्तिवारी की भी देखते हैं परिवार है परिवार है और परिवार की र तब्यमकार से आकर के मंच पर बोलते न तब मनमाम माल मुपक्रणे पस्रम आ रही है कि मैं चाहे कलlawan को में काम को परीपन सब के साथ कि एवा शीकुमार के साथ है। गोलू के साथ भी किया है प्रमोत प्रेमी के साथ भी किया है गौरो जहां के साथ भी किया है समर सिंग के साथ भी किया है राकेश मिसरा के साथ भी किया है हीरों तो सब हैं अपने अपने लेबल के हीरों है अब रही बाद पेमेंट का उपर नीचे होना तो मैंने देखा है कभी एक लाक मिलता है कभी पचास लाक मिलता है तो सब के साथ होता है आपको पचास लाक मिलना तो जीवन वर्त्रोली मिलेगा आप नीचे भी आएंगे फिर उपर जाएंगे हो सकता जीवन वर बाते रहें भाई तमिल तेलगू मलयालम से ले करके और कोई ऐसी इंडिस्टी नहीं जहां रभी किसन ने छोड़ा हो कोई काम जो अवनेता की बात आएगी तो रभी किसन का तो नाम होगा भाई या पहले पर उन्होंने कभी ऐसी बाते नहीं बोली मुझे बहुत खुद पर गुस्सा आ रहा है मैं कली सब के सामने आपके बारे में यही बोल रहा था आप दुनिया के सबसे हमबल इंसान है पलाना नहमकान है और आज आपने यही वीडियो मुझे लोगों ने आज कितनी गालियां दी बोल करके फोन करके कि आपने ऐसा बोल दिया ऐसा बोल दिया मैं अभी भी कह रहा हूँ गलती हर इंसान से होती है घर का मामला है इसे अप ज़्यादा तूल मत दीजिए आपको अपने छोटे भाईयों से शमा मांगना चाहिए शमा मांगें गलती पर मिट्टी डालिए परदा डालिए उस बात को खतम करिए हाँ इसके बाद दी अगर आपको लगता आपने गलत नहीं किया तो भाई नमस्कार आप अपने सिनेमा में मुझे काम मत दीजिएगा मैं बड़ा पाव की दुकान खोल लूँगा गाउं में खिती कर रहा हूँ मैं तो गाउं में ही जादा रहता हूँ ठीक है बहुत लोगों ने अपने सिनेमा में लेना बंद कर दिया है का आपके भी सिनेमा में काम नहीं करेंगे लेकिन यह है कि गलत चीज गलत है तो मैं गलत पर गलत बोलूँगा हम इसी इंडिस्ट्री की रूटी खाया है अपने बच्चों को यहीं की कमाई से पढ़ाया है अपना घर का खर्चा आज तक चलाया है आगे भी यहीं से चलने वाला है तो गलत को गलत बरदास नहीं करूँगा जहां बोलना है वहां बोलूँगा क्यों भाईया आज अपने कंधों पर यह अश्कुमार फिल्म नहीं बेच रहा है क्या चिन्टु अपने कंधे पर फिल्म नहीं बेच रहा है क्या प्रमोट प्रेमी नहीं बेच रहा है ठीक है सबका अपना बजट है लेकिन आज सिंगर की इंडिस्ट्री माने जाती नॉन शिंगर है चिंटू लेकिन वो किसी स्टार्से कम तो नहीं बिखता है यह उसकमार तो तो सिंगर नहीं है वह भी अपने कंदे पर फिल्म को बेच रहे हैं लेकिन अगर यह सलक playing पर आ कर चिल देता ये हो कि आप अपने को एक्टर को अपने भाई को मैंने समर्श सिंह को देखा है आपके लिए peso की बोलते हुए प्रेस हुआ मैं जाद ना बोल करके भी इतना कहूंगा जो हुआ है बहुत गलत हुआ है और समढ़ दर्शकों से कहूंगा आप लोग भी अपने सब्द पर और अपने वर्ड पर कंट्रोल कीजिए कि गलत बात है यह किसी को बुरा सब अपने आप पे पावर्फुल हेरों हैं सब अपने पावर कलाकार फिर तब यह तो हमारे जो करेक्टर राटिस्ट हैं चरित्र विनेता हैं तो वेकार हैं ऐसे भी जिएएख महोदयन एक दिन बोला खुछी भी कल लीटियापं त्रवं contemporary रहेंगे के अच्छा है लिंद., विनेता नहीं रोगया है यगे पंकच्त्र पाठी जी नमसुत द्रवत्टे जीन सब्सक्राई, सिनेमा में मैं जितना प्रमुखता वो चाहे प्रमोत प्रेमिय हो स्टार है चाहे संजय पांडे हो स्टार है अधनी सिंग है प्रकाश जाए स्टार है वो नीचे भी वो नीलम डीदी हो चाहे राजकपूर साही हो वो चाहे हमारे गौपाल राय हो विनोद मिश्रा हो सब स्टार है स्टार नहीं है इनके दर्शक नहीं है तो आहत होते हैं भाई यह तो गलत बहुत मुझे अच्छा नहीं लगा यह जो मैंने सुना आज का वीडियो हम लोग पढ़ाई लिखाई कि कि क्या मात्रव है अगर हम लोग किसी गाली गलोज करेंगे वेस्बूक पे बिल्कुल नहीं मैं अपने समस्त भोजपूरी सिनेमा के तरप से आपसे अनुरूत करता हूं कि आपकी महंता तभी है कि आप को एक कटसित के तोर पर शमापरार्थी होना चाहिए माफी मागना वाकि आपके मर्जी आपका बुद्ध विवेक जैसी आपके मर्जी वैसा आपके जी धन्यबाद